नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे राशियों के हिसाब, राशियों के अनुसार आप कैसे समझे कि आपको कौन सी बीमारी हो सकती है, या राशि के अनुसार अंक को कैसे समझे, कौन सी राशि किस बीमारी की या किस पार्ट की कारक होती है। देखिए, पहली वीडियो के अंदर मैंने आपको तीन चीज, जब भी हम medical astrology की बात करते हैं तो तीन चीजें उसमें अहम भूमिका निभाती हैं। एक भाव के हिसाब से भी हम बीमारी को देखते हैं, ग्रहों के हिसाब से भी हम देखते हैं और राशियों के हिसाब से भी हम बीमारियों को देखते हैं। अपनी पहली वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया ग्रहों के हिसाब से, फिर दूसरी वीडियो में भाव के हिसाब से एक उदाहरण कुंडली से आपको समझाया। इस वीडियो के अंदर क्योंकि मैंने उदाहरण कुंडली नहीं ली है, पर आपको मैं बहुत सरल तरीके से समझा दूंगा, क्योंकि मेरे पास इतना गैप नहीं बचा था कि मैं आपको आ, एक उदाहरण कुंडली भी आपके सामने लेके आऊं। अगर आप उदाहरण कुंडली के हिसाब से समझना चाहते हैं तो मेरी पहली दो वीडियो देख लीजिएगा, आपको और आसानी से समझ में आ जाएगा। फिलहाल जो ये तीसरा पार्ट था astrology का, जो राशियों के हिसाब से हम कैसे समझें, हालांकि मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कैसे हम समझेंगे। फिलहाल आप सबसे पहले समझिए, देखिए टोटल बारह राशियां होती हैं। अगर मेष जो राशि होती है वो रिप्रेजेंट करती है, वो कारक होती है सिर की, दिमाग की, क्रेनियम और हड्डी की। दूसरा, अगर वृषभ राशि जो होती है वो कारक होती है चेहरे की, गला की, ग्रास नली, कंठ नली, चेहरे की हड्डियां। जो मिथुन जो राशि होती है वो होती है कंधे, गर्दन, हाथ, बाएं, ऊपरी सीना, श्वास नली, गर्दन, कंधे, कॉलर बोन, हाथ और बांह की हड्डी। जो चौथी जो राशि होती है कर्क, ये कारक होती है छाती की, वर्षस्थल की, फेफड़े, दिल, पसलियां और छाती। सिंह, जो सिंह राशि होती है वो दिल से नाभि तक, छोटी आंत, रीढ़ की रीढ़ की हड्डी, यकृत, जिगर, तिल्ली और पेट। जो कन्या की बात करें हम तो कन्या राशि से विचार करते हैं हम बीमारी का, नाभि, निचला उदर और बड़ी आंत का। अब तुला की अगर हम बात करें तो कटि प्रदेश, गर्भाशय, अंडाशय, अंडकोश और इंटरनल डिसीज तुला राशि से। वृश्चिक, जननांग और गुदा यानी हिप्स। धनु से कुल्हे, जांगे, धमनी तंत्र, कुल्हे एवं जांघों की हड्डियां धनु राशि से हम विचार करेंगे। मकर घुटने से जोड़ों वाली हड्डियां, घुटने के जोड़ और घुटने की टोपी से हम मकर राशि से विचार करेंगे। कुंभ राशि से हम विचार करेंगे टांगों की टखना की, रक्त संचार की, पिंडलिया की और टखने की हड्डी, यानी पैरों के जो घुटने होते हैं इसके अंदर की जो हड्डी। मीन से हम विचार करेंगे पैर, पंजे और आपका लसिका तंत्र, पैर एवं पंजों की हड्डियां। तो ये बारह राशियां होती हैं। अगर कोई राशि खराब है तो उससे रिलेटेड आपको दिक्कत होगी। अब कुंडली में आप कैसे समझें, देखो उदाहरण कुंडली में के माध्यम से जो मेरी दो हैं आप समझ सकते हैं कि किस तरह से कोई ग्रह या कोई भाव खराब होता है। इसी प्रकार अगर किसी भाव के अंदर कोई राशि है वो त्रिक भाव में है और उसमें नीच राशि है कोई नीच राशि पड़ी है या उसे कोई खराब ग्रह देख रहे हैं, ग्रह खरे ग्रह की उस खराब ग्रह की उस पर दृष्टि है, तो वो राशि खराब मानी जाएगी और उससे रिलेटेड आपको कहीं ना कहीं दिक्कत आ सकती है, बीमारी आ सकती है। कुंडली के माध्यम से अगर आप और ज्यादा जानना चाहते हैं तो आपको विचार करना होगा कुंडली के अंदर भाव को भी लेके और ग्रह को भी लेके। ये तीसरा पार्ट है, दोनों भाव के अंदर मैंने एग्जाम्पल कुंडली के माध्यम से समझाया है। अगर ये तीनों चीज समझ लेंगे तो आपको medical astrology के बारे में बारीकी से समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों धन्यवाद। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।